है वेल्कुम तो यूट्यूब चैनल एजुकेशन वर्ल आज पर हम करेंगे 23rd of April के 10 most important एक जो है सेलिब्रेटेब और 22 अप्र पृत्वी दिवस मनाया जाता है हर साल कब मनाया जाता है 22 मनाया जाता है क्योंकि पहली बार फर्स अर्थ समिट किया गया था प्रित्वी सम्वीलियन करवाया गया जिसमें हमने पहली बार अर्थ को बचाने के लिए अर्थ के प्रकृति को बचाने के लिए कुछ स्टैप्स उठाए थे और उसी के लिए फिर्स्ट अर्थ समिट हुआ था 22 अप्रेल 1992 में इन रियो जो कहां पर है ब्राजिल में और इसी दे की याद में हर साल हम कौन सा दे मनाते हैं प्रिथवी दिवस मनाते हैं और इस साल की थीम है और इस साल की थीम है इन्वेस्ट इन आर प्लैनेट निवेश कीजिए अपने प्लैनेट में यह हमारी इस साल की थीम है थीम ओफ टूथाउज़ेट ट्वेंटीटीटू मोस्ट इंपोर्टन कोश्चन है और सस्टेनेबर डवलप्मेंट का सम्मिट कब हुआ था पहला सस्टेनेबर डवलप्मेंट पर कब सम्मिट हुआ था यह आपने मुझे कमेंट बोक्स पर बताना है तो आजका हमारा सेकेंड कोशन है मास्केट पार प्लास्टि नेजमेंट इस प्राकरती है most important question mascot launch किया गया है for plastic management के लिए हमारे environment minister हमारे environment minister ने एक mascot launch किया है किस के लिए launch किया है for plastic management के लिए और plastic को खतम करना है उसके लिए एक green initiative चलाए जाएंगे और उनके लिए एक mascot है उस mascot का क्या नाम है प्राकर्ति इसके नाम से पता चले लिए प्राकर्ति for environment और environment को कैसे सही करेंगे जब हम plastic management करेंगे और इस समय हमारे इन्वाइन्मेंट मिनिस्ट्रेणर गुपेंद्र यादर और तोक्यो लंपिक्स का mascot क्या था तोक्यो लंपिक्स का mascot क्या था मिरायत होगा और प्राव लंपिक्स का मित्रो भी आसघाः मित्रों रचकेश क्योज्च तो आ마या गायल हो चुके हैं किसी युद में या किसी वोर में उन सॉल्जर्स का गेम्स होंगी और उस गेम्स को क्या नाम दिया गया है इन्विक्षियस गेम्स और इन्विक्षियस गेम्स कहां पर होगी निदर लैंड सॉल्जर्स ओगाहि पुरानी फॉर्मल सॉल्जर्स के विए है ठीडिया आर कोमन वेल्स गेम्स का घुक्षियस गेम्स को कहां हो रही है इस सार की कोमन वेल्स गेम्स वो हो रही हैं इंग्लेंड़ड में बहा बर्निंगम और 2026 की कोहन वालती गेंश कहां पर होंगी तो ये होंगी विक्टॉरिया जो कहां पर है अस्ट्रेविया और नेदर लैंड की रास्था नी अमस्ट्रेडम इंगलेंड की रास्था नी लंडन और अस्ट्रेलिया की रास्था नी कैन्वर तो हमारा नेक्स्ट कोशिंग है सी वीड पार्क इन तमिल नादू सी वीड पार्क बनाया जाएगा कहां पर बनाया जाएगा इन तमिल नादू और क्यूं बनाया जाएगा? To give benefits to fishermen. Fisherman को benefits देने के लिए ये सी हमारे इंडिया का पहला seaweed park. Seaweed park मतला पानी के अंदर एक पार्ग होबा जो fishermen को help करेगा employment में और ज्यादा profit करने में. इंडिया का पहला है. और Tamil नादू. Tamil नादू की राजधानी? चेनाई. इसके इससा में CM है, M की स्टालिंग. और राज्य पाल है, जाने गवर्णर है. एमनेव, एमन, ब्रह्मी. तमिल नादू में कौंसी festival मनाया जाता है? जर्रीकर्टू festival में मनाया जाता है. और ब्रिदेश्वेरा टेंपल, फेमस ब्रिदेश्वेरा टेंपल में कमाबल है? इन तमिल नादू. और इंडिया का पहला, इंडिया फर्स्ट डुगों कंसर्वेशन सेंटर. डुगों को कंसर्व करने के लिए एक कंसर्वेशन सेंटर खोला जाएगा, जो कहां पर खोला जाएगा? इन तमिल नादू. डुगों क्या है? एक परकार कर जीर है, मैमल है, वेजितेरियन मैमल है. तो हमारा नेक्स्ट कोशिन है. बियारो वे इस्टैब्लिश वर्ल्ड हाइस टर्मिनल बेट्वीन हिमाचल परदेश और लगणाख? सबसे पहले तो हम बियारो की बात करेंगे. बियारो की फुर्फों? बॉर्डर रोड ओर्डिनाइजेशन और बॉर्डर रोड ओर्डिनाइजेशन का फ़र्ट पॉर्टर है न्यू दल्यू और इस समय इसके चीफ है विवेक राम चोद्यू इसके इस्टाब्लिश्मेंट हुई थी कि निशो साथ में और पर्स्ट वूमेन कमांडर नहीं है विवारो की वह है विशाली हवासी और किस मनिस्ट्री के अंबर आता है विवारो इन डफेर्स मिनिस्ट्री क्या करेंगी वह सब्सक्रिस करेंगी दुनिया को सबसे हाय इस सुरंग जो किसके बीच होगी इनमाचल इन्ट फ्लादार्थ के बीच में दुनिया के सबसे बड़ी सुरंग खोली जाएं और हिमाजय कि राज़धानी शिम्ला रुदात्रम यूज़े है तो रुदात्रम यूज़े और प्रेंस में इस तरे समय है राजनाथ सुम्ला तो माइनेक्स्ट कोशन है सर्मत मिसायल टैस्टेट बाइ रुषिया रुषिया ने किया है रुषिया ने किया है और सर्मत कैसी किस परकार की मिसायल है सर्मत है इंटर कोंटिनेंटल बिलास्टिक मिसायल है मतलब एक कोंटिनेंट से दूसरे कोंटिनेंट तक वार करने वाली यह बलास्टिक मिसायल है और इसकी शमतार है 8,000 किलो मेंटर है और किस कंट्री ने इस क्या सपत प्रिक्शन किया है रश्या कंट्री में रश्या की रास्तानी आपको सब्सक्राइब इसके प्रेजडेट कौन है गुलाद अमिर पोतिन और कौन सी करंशी चलती है रूबल चलता है और ब्राहूमोर्स मसायर भी हमने किस से लिए है और किसे लिए है यह भी हमने तूर्स से लिए है और ब्राहूमोर्स को हम किस कंट्री में एक्सपोर्ट करेंगे यह करेंगे हम फिलिपिन्स में फिलिपिन्स की रास्तानी मन नहीं है और हमारा नेक्स्ट कोशें है कैला है इस प्रोजेक्ट है जिसका नाम है कोस्मोस मेला बैरिकर्स इसका क्या मतलब है for making light on the history of 18th century कैला कैला में जो 18th century में हुआ था history में हमारे past में उनको preserve करना वहां पर जितने भी documents है हमारे history के 18th century में उनको preserve करना और conserve करना ताकि आने हाला future उनको देख सके और जा सके कि कैला ने history में क्या किया था और किस के साथ पैक्त किया है हमने नीदर लान के साथ पैक्त किया है और इस समी के लार के cm है पी एन विजियन और इदर लेंग की रास्थानी एमस्टरडेम और कैला की रास्थानी थिर्वंधनम पूरम और कैला का फेमस दान्स कौंसा है कर्थगर तो हमारा नेक्स्ट कोशिंग है National Civil Service Day on 21st of April Civil Service Day कब मनाया जाता है हर साल मनाया जाता है 21st of April में और क्यों मनाया जाता है क्योंकि on 21st April 1947 सर्दार वाला भाइपर तेरुने सेज उन्होंने Civil Service को क्या बोला था Steel Frame of India हमने लोगों है फ्रेम इन Civil Service क्या हरा हमारे इडिया की एक लोगों फ्रेम है लोगखर का बना हुआ एक फ्रेम है और हमने ये देख कब से बनाने की शुरुआत की 2006 में और ये इस साल में संस करने हुआ 15 अडिशन और सर्दार वाला भाइपर तेर। आयरन मैन ऑफ इंडिया लोगोश्य और इमके नाम से कौन सा दिवस मनाया जाता है यूनिटी डी और कब मनाया जाता है 31st of to work on तो माया नेक्स्ट कोशन है त्राइए एलिफ्रेंट रिजर्व इन यूपी त्राइए एलिफ्रेंट रिजर्व खोला गया है हाथ को बचाने के दिए रिजर्व एक खोला गया है कहां पर खोला गया है इन यूपी उत्तर पर देश जाड़ू और उत्तर पर देश के ये पहला एलिफ्रेंट रिजर्व है और एलिफ्रेंट डे हम कम मनाते हैं हम मनाते हैं 12 अगस्ट को मनाते हैं और इसी दिन हम एक ओडे मनाते हैं इंटरनेशनल व्यूद देश और उत्तर पर देश के रासानी लग्हानु और उत्तर पर देश में ही इनका सिर्फ एक मात्र नाशनल पाफ उसको क्या नाम है दुद्वा नाशनल पाफ और कथक भी कहां पर कहां का famous dance है उत्तर पर देश का और अभी अभी एक कथर के famous dancer का दिजन हो गया उनका क्या नाम है तो उनका नाम है विर्चु महराज कथर के famous dancer रहे हैं और लास्ट कोशन है PM museum is inaugurated in new Delhi PM museum बनाया गया और कि कहां पर बनाया गया है New Delhi बें क्या है इस फिक PM museum में ? हमारे जितने बी पृद्धान मत दिली है उन्हों जो भी हमारे इंडिया के लिए जितने भी काम किये हैं उनको एक museum में preserve रक्तना बना हुआनको highlight करना इस म्यूजर में होगा जैसे इस पिचर में आप देख रहे हुए जयाजुमान, जयाकिसान, यह भी हमारे PM के लिए है, चैनल जो हमारे PM रहे है, यह की आदमे है वाला, यह पिचर है, जयाजुमान, जयाकिसान, तो यह कहां पर इन्नागुरे रुप किया लिया है, नहीं हु हमारी न्युदेलि में हमारी कप रास्था नरी बनी सव ग्यारा में कहाथ से व्राइबंटली चाष्ट में में नराजना निकल करता था पर मज़ता का ती और में न्युदेलि कप धार चाहरो तो आज कि हमाया सेश्वें पर समापत होता है भादा